हलो फ्रेंज हिंदी आडियो बुक में आपका स्वागत है इस चैनल पर आपको फेमस हिंदी राइटर्स द्वारा लिखी गई शॉर्ट स्टोरी और लॉंग स्टोरी आडियो फॉर्म में मिलेंगे ये चैनल उनके लिए है जो कि हिंदी कहानिया पढ़ना पसंद करते हैं ले बहुत पुरानी बात है बचपन में जिस स्कूल में मैं पढ़ता था उसमें नीचे के धरजे में पंडित विश्वनाद से हम लोग पहाड़ा पढ़ा करते थे उनकी दाड़ी मूचे सफा चट सिर के बाल जड़ तक छटे हुए और उस पर छोटी सी शोभा पाया करती थी उन्हें देखते ही लड़कों की जान सूख जाती थी प्राणियों में अक्सर ये बात देखने में आती है कि जिनके डंक हैं उनके दांत नहीं होते पर हमारे पंडित में ये दोनों बाते एक साथ मौजूद थी एक और उनके थपड़ घूसे हम पौधों पर आलों की तरह बरसते तो दूसरी और सक्त वचन सुनकर सबको छटी की याद आ जाती पंडित जी को इस बात का बड़ा अफसोस था कि गुरू शिर्से का संबंद अब पुराने जमाने जैसन नहीं रहा है विद्यारती अब देवता के समान गुरू की भक्ति नहीं करते इस तरह अपना जाहिर करके वे अपनी उपेक्षित देव महिमा को बालकों के सिर पर जोरों से पटक दिया करते थे और कभी कभी गहरा हुनकार भी भरते पर उनके भीतर इतनी ओची बाते मिली रहती कि उसे देवता की वज्र की आवाज का दूसरा रूप समझ लेने का भ्रहम किसी को नह समस्ता था सिर्फ एक ही देवता के साथ उनकी तुलना होती थी जिसका नाम था यमराज और इतने दिनों बाद अब तो ये मानने में कोई दोशी नहीं और ना ही डर है कि हम लोग मन ही मन चाहते थे कि देवाले जाने में अब वे जादा देर ना करें तो जादा अच्छा ह पर इतना तो हम लोगों ने अच्छी तरह समझ लिया था कि नर देवता के समान दूसरी बला नहीं देव लोग में रहने वाले देवता बखेडा नहीं करते हैं पेड से दो एक फूल तोड़कर चड़हा देने वे खुश हो जाते हैं और ना दो तो वो तकाजा नहीं करते किन्तु हमारे पंडित देवता बहुत अधिकी आशा रखते थे और हमसे जरा भी गलती हो जाती तो वो लालाला नाखे निकाल कर मारने दोड़ते थे उस समय वे किसी भी तरफ से देवता जैसे तो नहीं लगते थे लड़कों को तकलीफ देने के लिए हमारे शिवनात पं जानता है अपने नाम की प्रसिद्धी के लिए लोग क्या-क्या कश्ट नहीं सहते यहां तक कि नाम की रक्षा के लिए लोग मरने को भी नहीं हिचकिचाते नाम पर मर मिटने वाले मानों के नाम को बिगार देना उनकी जान से भी ज्यादा प्यारी जगा पर चोट करना हो और तो क्या जिसका नाम भूतनात है उसे अगर नलिनी नात कहा जाए तो उसके लिए भी ये बरदा से बाहर था इसे एक खास तत्व की जानकारी तो होती है वो ये कि आदमी चीच की अपेक्षा ना चीच को ज़्यादा केमति समझता है यानि सोने चांदी की अपेक्षा बा बोड़ा सा इतिहास भी है आसु अपने दरजे में बहुत ही सीधा सादा और भोला भाला लड़का था वे हमीसा चुप रहता लड़ना जगड़ना तो उसकी जनम पत्री में लिखा ही नहीं था बड़ा जेबू था उमर में भी शायद वो सबसे चोटा था सभी बाते सुन करिब उसके घर की महरी एक दोने में कुछ मिठाई और चोटे से गलास में पाने लेकर आया करती थी आसु को इसके लिए बड़ी शर्म मालूम होती थी वो सोचता कि महरी किसी तरह से घर लोट जाए वे नहीं चाहता था कि इस बात को कोई जाने कि स्कूल के चात्र के अला का उसकी कोई बात नजान ले पढ़ने लिखने में उसकी कोई गलती नहीं होती थी सिर्फ किसी-किसी रोज श्कूल आने में जरा देर हो जाया करती थी शिवनात पंदित जब उससे कारन पूछते तो उसका कोई सही उत्तन नहीं होता था इसके लिए कभी-कभी उसे रखकर पीट नीची करके दलान की सेडियों पर खड़ा कर देते थे और चारो दर्जों के लड़के उस जेपू लड़की को उस हालत में देखा करते थे एक दिन ग्रहन के चुट्टी थी उसके दूसरे दिन स्कूल में चौकी पर बैठे हुए पंडित जी ने देखा कि एक स खतम होने पर चुट्टी होने से पहले उन्होंने सब लड़कों को संबोधन करके कहा सुनो रे सब कोई सुनो पिर्थवी की समूची मध्या करशन शक्ती जोरों से बालों को नीचे की ओर खीचने लगी फिर भी छोटा सा आसू अपनी बैंच पर धोती का एक छोर और दोन आस के साथ और किसी दिन की तुलना नहीं की जा सकती हालाकि बात बहुत छोटी सी है और दो शब्दों में खतम हो जाती है फिर भी ये मानना ही पड़ेगा कि उसमें एक रहसे है आसू की एक छोटी बहन थी उसके बराबर की कोई साथिन या बहन ना थी इसलिए वे आसू क साथ ही खेला करती थी लोही की रेलिंग में घिसा हुआ गेट वाला आसू का मकान है सामने गाड़ी ठहरने के लिए बरांडा है उस दिन खूब वर्षा हो रही थी जूते हाथ में लिए सिर पर छत्री ताने जो दो चार आदमी सामने से आ जा रहे थे उन्हें किसी भी तर रहा था उसी के तैयारी के बारे में आसू बहुत ही गंभीरता के साथ अपनी बेहन को उपदेश दे रहा था सवाल ये था कि पुरोहित किसे बनाये जाए बालिका चट से दोड़ी गई और सामने खड़े एक आदमी से पूछने लगी क्यों जी तुम हम लोगों के पुरो जोहित बनने के लिए आगरे कर रही थी पंडित जी को देखते ही आसू अपने खेल और बेहन दोनों को छोड़ चाड़कर दौड़कर मकान के अंदर भाग गया उसका छुट्टी का दिन बिल्कुल ही मिट्टी में मिल गया था दूसरे दिन शिवनात पंडित ने जब सू सब दर्जों के लड़के बाहर भाग गए और एक दोने में छोटी सी मिठाई और चमकते हुए फूल के गिलास में पानी लिए हुए महरी दरवाजे पर आखड़े हुई उस समय हस्ते हस्ते उसका मुह और कान सुर्खों उठे थे दर्द में डूबे माथे की नसे फूल च चाने लगे चुट्टे के दिन का अपनी छोटी बेहन के साथ खेला हुआ वो खेल आसु की नजर में अपने जीवन का सबसे बढ़कर शर्म से भरा भ्रम मालूम होने लगा उसे विश्वास ही ना हुआ कि दुनिया में लोग उस दिन की बात को भूल जाएंगे तो फ्रें